दोस्तों, टाइम्स ऑफ इंडिया का एक आर्टिकल आया है जिसमें साफ-साफ बताया है कि Salman Khan Bigg Boss season host करेंगे या फिर नहीं करेंगे। पूरी बात क्लियर हो चुकी है कि इस नए सीजन में हम सबको salman khan देखने को मिलने वाले हैं या नहीं देखने को मिलने वाले हैं। अगर आपको नहीं पता तो आपको बता दूं कि दो दिन पहले यह खबर आई थी जब salman khan Ganesh Chaturthi के एक इवेंट में गए थे, जहां पर salman khan को देखकर साफ लग रहा था कि वो हेल्थ इश्यू है, उनको चेयर से उठने में प्रॉब्लम हो रही है, जिसके बाद ये आर्टिकल आने लगे कि salman khan इस नए सीजन को होस्ट नहीं करने वाले हैं क्योंकि उनकी तबीयत ठीक नहीं है। इसी को लेकर अब टाइम्स ऑफ इंडिया में एक आर्टिकल आया है जहां पर आपको बता दें कि उनका कहना है कि Salman Khan is not hosting the upcoming season is a baseless news. मतलब ये बिल्कुल बेसलेस न्यूज है, ये अनट्रू है, ये झूठ है, salman khan कहीं भी नहीं जाने वाले हैं। जी हां दोस्तों, हर कोई काफी ज्यादा दुखी हो गया था, काफी चिंता में आ गया था bigg boss का फैन कि अगर salman khan नहीं आएंगे तो ये सीजन किस तरह का होगा। लेकिन इन सारी बातों को अब क्लोज रिसोर्सेज जो है bigg boss के, उन्होंने नकार दिया और कहा है कि बहुत जल्द bigg boss का जो नया सीजन है 18 सीजन, उसके लिए salman khan फर्स्ट प्रोमो भी शूट करने वाले हैं, ये बात कह डाली है। ये भी कहा है कि bigg boss season 17 जो एवरेज रहा था और कहीं ना कहीं सक्सेसफुल हुआ था, अब मेकर्स और salman khan मिलकर इस नए सीजन को ब्लॉकबस्टर सीजन बनाने वाले हैं। तो यानी यहां पर सारी की सारी बातें नकार दी गई हैं कि salman khan जो है इस सीजन को होस्ट नहीं करेंगे। यहां पर टाइम्स ऑफ इंडिया ने यह भी डिस्क्लोज किया है कि 5 अक्टूबर को ही हम सबको ग्रैंड प्रीमियर देखने को मिलने वाला है। salman khan बहुत जल्द इसका पहला जो प्रोमो है वो भी शूट करने वाले हैं। इसी के साथ कुछ कंटेस्टेंट्स के नाम भी टाइम्स ऑफ इंडिया वालों ने अपने इस आर्टिकल में बताए हुए हैं, जो मैं आपको बता देता हूं। यहां पर उन्होंने बताया है ईशा कोप्पिकर का नाम लिया है जो कि इस सीजन में हम सबको देखने को मिल सकती हैं। धीरज धूपर का नाम भी सामने आया है, सोनल का नाम सामने आया है, जान खान का नाम सामने आया। काफी सारे लोग ये कह रहे हैं कि वो इनको देखना चाहते हैं। साथ ही अंजलि आनंद भी हम सबको देखने को मिल सकती है और कई सारे कंटेस्टेंट, एक मैंने आपको कृष्णा श्रॉफ का नाम भी बताया। वैसे नाम तो कई सारे आ रहे हैं, लेकिन ये भी टाइम्स ऑफ इंडिया के आर्टिकल में लिखा हुआ है कि कई सारे लगभग 70% जो कंटेस्टेंट हैं उनके नाम कंफर्म हो चुके हैं bigg boss के लिए। देखो bigg boss जो है अब 5 अक्टूबर से आने वाला है, ज्यादा टाइम नहीं बचा, एक महीना ही बचा हुआ है। तो शो में अब कौन-कौन से कंटेस्टेंट आएंगे कहीं ना कहीं कंफर्म होने लगे, क्योंकि काफ़ी सारी बातें होती है, प्रोमो शूट करने होते हैं, एक एक कंटेस्टेंट का भी प्रोमो शूट करना होता है, जो हमको झलकियां थोड़ी-थोड़ी दिखाते हैं तो वो भी काफ़ी पहले शूट करना होता है। तो अब कंफर्म कंटेस्टेंट्स के नाम भी पूरी तरह से सामने आने लगे हैं, जिसमें टाइम्स ऑफ इंडिया ने कई सारे कंटेस्टेंट के नाम भी बताए। लेकिन कुल मिलाकर बात करें तो ये जो न्यूज़ आई थी कि Salman Khan Bigg Boss 18 host नहीं करेंगे, ये बिल्कुल बेसलेस न्यूज़ है और अनट्रू न्यूज़ है। तो आप इसको लेकर कितने एक्साइटेड हैं bigg boss को लेकर, कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दें और ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर दें।